नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमंग खन्ना होवेपेथि क्लिनिक के इस प्रोग्राम में आपका एक वार फिर से स्वागत है साथियों, आज हम बात करेंगे फैलोपियन ट्यूब के ब्लॉकेज की फैलोपियन ट्यूब अगर किसी महिला का ब्लॉक हो जाता है तो उसको प्रेग्निंसी नहीं हो पाती है और उसी को हम लोग फैलोपियन ट्यूब ब्लॉकेज कहते हैं तो साथियों जान लेते हैं पहले ये होता क्या है fallopian tube एक बहुत ही fine पतला सा ट्यूब होता है जो हमारे ovary को जो egg ovary से निकलता है उसको uterus यानि बच्चे दानी तक पहुचाने के बीच का काम करता है वो एक ट्यूब होता है जिससे ovary से egg होता हुआ वहाँ fallopian tube से गुजरता हुआ uterus पर, fallopian tube में fertilize होता हुआ यूट्रस पर जाके सेटिल होता है तो यहाँ फैलोपिन ट्यूब होता है इसको यूट्राइन ट्यूब या सैल्पिक्स भी कहते हैं लेकिन बेसिकली इसको फैलोपिन ट्यूब के नाम से जाना जाता है जब यहाई ट्यूब ब्लॉक हो जाता है तो आपका जो ओबरी से एक सिक्रीट होता है वहाँ एक फिलॉपियन ट्यूब में फर्टिलाइज नहीं हो पाता है और यूटरस तक फर्टिलाइज एक नहीं पहुच पाता है 12-3 कारगर दवाओं के बारे में जो इसमें कहीं न कहीं आपको लाब दे देंगी लेकिन उससे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि इसके causes क्या होते है होता क्यों है यह यू होता है कि जो आपके uterus में endometrial membrane होती है जो endometrium होती है uterus में जो uterus की बच्चेदानी की membrane होती है इसके tissue कभी-कभी वहाँ से हटके उनकी fallopian tube में चले जाते हैं और जब यह endometrium tissue उस tube में चले जाते हैं जिसको फैलोपियन tube कहते हैं जब उसमें इन tissues की growth होने लगती है तो यहां block हो जाते हैं और जब यह ब्लॉक हो जाते हैं उस condition को endometriosis कहते हैं endometrium का uterus के lining की जगह कहीं और grow करना तो यह जो endometriosis की स्थिती है यही आपके tube blockage का सबसे main कारण है इसके अलावा आपको तमाम infection हो सकते हैं जिससे कि आपके tissue fallopian tube में जमा हो सकते हैं pass formation हो सकता है तमाम तकलीफें हो सकती हैं जो आपके fallopian tube का blockage का cause होती है और ultimately आपको infertility का cause बन जाती है इसके symptoms हाती हो symptom इसका सबसे बड़ा यही है कि आपका जो है वो pregnancy na beer हो रही हो आपका period बहुत irregular हो गया हो आपके abdominal pain हो रहा हो आपके offensive vaginal discharges आ रहे हो आपके post formation हो रहा हो आपके cramps आ रहे हो यहाँ सबस्तिचिया आपको कहीं न कहीं ये indicate करती है कि कहीं न कहीं fallopian tube block है और उसमें तकलीफ है तो fallopian tube सातियों block है अब इसको कैसे ठीक करा जाए यह सबसे important विशा है इस वीडियो का इसके लिए हम आपको 12 कारगर homeopathic दवाएं बताएंगे लेकिन दवा बताने से पहले हम आपसे फिर निवेदन करते हैं कोई भी homeopathic दवा बिना registered medical practitioner के prescribe करे बिना ना ले क्योंकि आपके symptom दवाओं के इसाफ़ से भिन हो सकते हैं हो सकता है ये दवा आपके लिए कारगर ना हो चो इस वीडियो में बताई जा रही है क्योंकि हर व्यक्ती हमियोपती के साफ़ से अलग है तो ये आपकी awareness के लिए जानकारी के लिए है कि आप जान ले कि ये दवाएं इसके लिए बहुत कारगर होती है आपको लाब दे सकती है साथियों अब चलते हैं इसकी दवाओ के विशय में इसको ठीक करने की दवाओ के विशय में फिलोपियन ट्यूब के ब्लॉकेश को खोलने की विशय में जिससे कि आपकी infertility दूर हो सके आप pregnancy bear कर सके सबसे पहली और सबसे एहम दवा क्योंकि सबसे बड़ा कारण के साथ है वहाँ हम आपको बताते हैं सबसे बड़ा कारण जो कि फिलोपियन ट्यूब profess这个 होता है वो एंडोमेटियोसिस होता है और एंडोमेटियोसिस अगर आपको लुट्राइं यूट्राइन यूट्रस के लाइनिंग के टिशु आपके फ्लोप्यन ट्यूब में ग्रोव करने लगे हैं तो इसकी दवर सिमिसी फ्यूगा है आप सिमिसी फ्यूगा 200 पावर में दो-दो बून दिन में तीन बार उस इस्थिथी में ले लें कि जब आपका मेंसेज बहुत पेन्फुल हो रहा है आपको बहुत तकलीफ हो रहे हैं आपके क्रैम्स आ रहे हैं आपके खिचाव आ रहा है और आपके हेवी जो है डिशाजेज इन ऐड़ ताइम आपके दोनों फेलोपियंट 2 ूट उप ब्लउक है तो अगर आपके बलचमझ बित्व ब्लॉक है गही जो ऑपको बोह त्रह लोच दिलाएं जय मैं यूपुनियम है। आपको जो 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 बोध- ट्युस्का ब्लॉक एंट करें है उसमें बहुत आराम मिलेगा आपकी तकलीफ खतम हो जाएगी इसमें भी बहुत हैवी मिंसे पेशेंट को होता है अधा टाइम अफ मिंसे और वहाँ उसके बहुत परिशान रहते हैं और वीकनिस आजाती है तो बोर्ट यूबल ब्लॉक की बहुत अच्छी दवा यूपोन सबसे बहतर है लिकैसिस आप लिकैसिस वनियम पावर में तीन खुराग 55 मिट के फासले पर वीकली हर हमते उसे सिती बेले लें कि जब आपके लेफ साइड का फेलोपेंट ट्यूब अल्ट्रसांड में ब्लॉक निकला है और आपका पीरियड का जो हो रहा है उसमें आपचा क्लॉट्स हैं यह तिति साथ ये होती है और रात मैं आपकी तकलीफें बढ़ जाती है सोने के बाद अगर स्लीप के बाद आपकी तकलीफें और बढ़ जाती है आपका प्रिय का फैर प्लोब टॉबले आपको सोने नहीं देता है तो इसकी लेफसाइड एच्शी सबसे अच्छी दवा लिकैसिस है आप लिकैसिस वनियम पावर के बीकली पच-पच मिट के फासले पर तीन फुराक ले लें आपको अराम मिलेगा इसकी पूरा कोशिश है एक फैलोपियन ट्यूब ब्लॉकेज की सिती आती है कि आपके फैलोपियन ट्यूब में इंफ्लमेश कि दवा है पहली डवा है मर्सॉल दूसी दवा है पल्स हेतिला और तीसी दवा है सीपिया मर्सॉल थर्टी दो-दो बून दिन में तीन बार आप इंफ्लमेशन ओफ फ्लोपियन ट्यूब में उस अस्तिती में ले सकते हैं जब आपके चलन वाले लुकोरिया की तकलीफ हो जब आपका Leucoria period सब में burning महसूस हो आपको, तो समझ लीजे आपकी दवा Marisol 30 है, इसकी दो-दो-बून दिन में तीन बार आप inflammation of fallopian tube के लिए ले सकते हैं, यहाँ आपको आराम दे देगी, दूसरी दवा इसी इस्तिती की साथियों है Pulsettilla, Pulsettilla 30, दो-दो-बून दिन में तीन बार आप उस्तिती में ले लीजे, कि जब आपके बेचैनी बहुत रहती हो, रात भर आप पलंग में इधर से उधर टॉस करते हों, इधर से उधर करवटें लेते हों, और आपको लोगों के बीच रहना पसंद हो, अकेले रहना आपको पसंद ना हो, और आपको सांतुना यानि की कंसोलेशन आपको अम्रेट यानि फाइदा देता हो, जब आपको कोई सांतुना देता है तो आपको अच्छा लगता है, तो यहाँ दिमागी इस्तिती आपकी हो, आपको पेचैनी हो, आपको प्यास ना लगती हो और आप सज्जन हो। यह आपको recite करना है आप सज्जन है। अगर आप सज्जन विखती मत्रो斯फ के नियसे रूप में महसूस करते हैं और आपके फ्लॉप्यन ट्यूब में इंफ्लमेशन है तो इसकी सबसे बयतर दवा पल्सेटिला है पल्सेटिला का जो मेंसेश होता है पीरेड होता है यहां कम दिन के लिए रहता है शौर्ट होता है जादा दिन के लिए नहीं आता है और रिगुलर नहीं होता है थोड़ा लेट हो जाता है लेट में से इसकी स्थिती हो तो आप पल्सेटा 32-22 दिन में 3 बार ले सकती है तीसी दवा इंफ्लमेशन और फेलोपियन ट्यूप की है सीपिया सीपिया 32-22 दिन में 3 बार इस उसी स्थिती में आप ले सकते हैं जब आपका यूट्रस का बेरिंग डाउन सेंसेशन हो रहा हो यूट्रस लग रहा हो नीचे की तरफ आपका आया जा रहा है बाहर आ जाएगा यह स्थिती हो आपको हमेशा दुख अफसोस बना रहता हो आप दूले पतले ही खेरे हो यहां सारे सिम्टम अगर आप अपने में देखते हैं तो इसकी दवाशी प्या 30 है फैलोपियन ट्यूप के इंफ्लमेशन को ठीक करने के लिए उसकी आप दो दो बून दिन में तीन बार ले ले आपने शित रूप से लाप पा जाएंगे अगर यहां सिम्टम आप में आ रहा है कि आपका इंट्रकोर्स करने में आपको बहुत पेन होता है और डॉक्टर ने फैलोपियन ट्यूप ब्लॉकेज़ बताई है है इंटरसावन में आई है तो इसकी बहुत कारगरदबा दूर करने की है सातियों प्लेटिना, आप प्लेटिना 30, दो दो बून दिन में तीन बार ले लें, आपका जो यहाँ इंटर कोर्स के टाइन पे पेन होने का सिंटम है, और इसका एक और सिंटम होता है, कि आप में एक सुपरेटी कॉंपलेक्स होता है, यहाँ भी आपको डिसाइट करना है, अगर में एक कॉंफिडेंस की बात नहीं कर रहा हूं, कॉंपलेक्स की बात कर रहा हूं, कि एक कॉंपलेक्स महसूस होता हो हर पल, कॉंफिडेंस रहता है, लेकिन वह इतना प्रखर नहीं होता है, लेकिन जब कॉंपलेक्स होता है, तो यहाँ एससे टी साथ यह हो, तो इसकी दवा प्लेटिना है आप प्लेटिना थर्टी दो दो भून दिन में तीन बार ले लें आपका फिलोपियन ट्यूप लॉकेज ड्यू टू विद पेन डूरिंग इंटर कोर्स एंड सोप्रिटी कांप्लेक्स एजा मेंटल यहां है तो उस इस्थिति में आपका इस दवा से फि एक साथियों और आती है कि जब आपके कटिंग पेन हो रहा है अगर यहां साथियों बने तो इसकी बहुत अच्छी दवा poly Münham है पॉलिगोनम 30 दो दो बून दिन में तीन बार आप उसे स्थिती में ले सकती हैं जब आपके फेलोपियन ट्यूब ब्लॉक हो गया है और आपको रेतने काटने वाला दर्ध पेट के निशले हिस्ते में महसूस हो रहा है और आपके हिप्स जो बटक्स है वो लग रहा है सिकुड के एक में आ जाएंगे इतना खिचाओ उनके बीच में हो रहा है दोनों तरफ के बाइलेटरल की जो है आपको उत्ती तकलीफ महसूस हो रही है अगर वायस्तिती आपकी महसूस हो रही हो आपको और आपका फैलोपियन ट्यूब लॉक हो तो पॉलिगोनम 30 इसको आप दो दो गून दिन में तीन बार ले ले लें आपकी समस्या बनी जात जरूर मिलेगी कि एक इस्तित फैलोपियन ट्यूब टूब ब्लॉक Is कि आती है कि आपका पीरियुट 8 से 10 दिन लेट आता है तो अगर आपका मैंसेश यानी पीरियुट आठ से दस दिन लेट आ रहा है और आपका फिलोपियन टूब ब्लॉग है या डॉक्टर ने कह दिया है तो इसकी दवा है सिलीनियम आप सिलीनियम 32-22 दिन में 3 बार ले लें तो आपका पिरियट का डेट भी सही हो जाएगा और आपका जो सिम्टम है मेंसेस लेट होने के साथ आपको यहाँ दिक्कत हो रही है यहाँ दिक्कत आपकी ठीक हो जाएगी और आप लाप पा जाएंगे एक साथियों आती है कि जब आपके फिलोपियन टूब में पस का फॉर्मिशन हो रहा हो आपका गाइनी आपको यह बता देगी कि आपको फिलोपियन टूब में पस बन रहा है तो अगर आपको फिलोपियन टूब में पस बनने की डॉक्टर आपको बताए तो इसके लिए बहुत अच्छी दवाह हुम्योपती में सालीशिया सालीशिया थार्टी दो दो मून्द आप दिन में तीन बार ले सकते हैं कि जब आपके फैलोपियन ट्यूब में बस बन रहा हो, बस के डिश्चार्जेश हो रहे हो और साथ में आपको IC कोडनेस बहुत धंडक लगती हो और पेट के निशले भाग में विशेश तोर पे आपको बहुत धंडक लगती हो आप वीकनेस मैसूस करते हो यानि सर्दी में बहुत सर्दी, गर्मी में बहुत गर्मी और overall आपको सर्दी अगर यहां इस्टिती आपको हो कि आपको चिलीनेस मैसूस हो रही हो सर्दी मैसूस हो रही हो और आपके फैलोपियन ट्यूब में पस का फार्मेशन हो रहा हो तो इसके लिए बहुत अच्छी रवाय सातियों सालिसिया, 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार आप ले लें, आपको जो पस्ट्यूल फर्मेशन है फलोपियन ट्यूब में वो पूर तयार रुख जाएगा और आप अराम पा जाएंगे एक इस्तिती सातियों आती है कि आपको पीरियेट्स के बीच में ब्लीडिंग होने लगी और आपका फलोपियन ट्यूब ब्लॉक है तो अगर यहां शिम्टम आपके फलोपियन ट्यूब ब्लॉक के पाए जाता है कि आपके पीरियेट्स के बीच में ब्लीडिंग हो रही हो, म आपका फेलोपियन ट्यूब ब्लॉकेज ड्यूटू विट्वीइन दामेंसे इस इस्चिती को यहां दवा पूर्ट्याव ठीक कर देगी और उसी क्रम में आपके फेलोपियन ट्यूब की ब्लॉकेज़ को भी ऐखतम कर देगी एक स्थिति देखी गई है कि आपका फलोपियन ट्यूप ब्लॉक है और साथ में आपको यूरिनरी कम्प्लेंट्स काफी जाता है आपके यूरीन में दिक्कत हो रही है आपके यूरीन में यू टी आई आपको रिकरेंट हुआ जा रहा है सिस्टाइटिस हुआ जा रहा है यानी पेशाब की नली में सूजन हुई जा रही है इस तरह कि तमाम दिक्कतें आपको उरिनरी सिंटम में होती है तो अगर आपको उरिनरी सिंटम के साथ फैलोपियन ट्यूप की ब्लॉकेज है तो इसकी बहुत कारगरदवा टाइटिकम है सातियों आप टाइटिकम 30, 200 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार सुबा दुपैर शाम ले सकती हैं इससे आपका फिलोपियन ट्यूब ब्लॉकेज वित यूरिनरी कंप्लेंट्स यानि की UTI, Sistitis या कोई भी यूरिनरी रिलेटेड कंप्लेंट के साथ यहाँ है तो आपकी यहाँ टाइटिकम ड्रग आप दाचॉईस है यहाँ के फिलोपियन ट्यूब ब्लॉकेज को खतम कर द दवाब बताएंगे उस इस्तिती के लिए कि किसी भी कारण से आपका फिलोपियन ट्यूब ब्लॉक हो गया है तो उस टीशू को सिस्कार को आप कैसे डिजॉल्व करें इसकी बहुत कारगर दवा हो इन उम्योपैथी में थायो सिनम नम थाटी थायो सिनम नम थाटी दो दो ब कुन दिन में तीन बार अगर आप लेते हैं तो आपका ट्यूबर ब्लॉक है जो इसकार बीच में आपके फैलोपियन ट्यूब में पड़ा है उसको वह डिजॉल्व कर देगा और आपके फैलोपियन ट्यूब को खोल देगा और इसी क्रम में आपकी इन फर्टिलिटी भी दूर हो जाएगी यह कुछ दवाएं थी आप सब के लिए को खतम करने की मैं फिर आपको बता दूँ कि यहां मेरा प्रयास है कि आपको हुमियोपेथी के करीब लाओं हुमियोपेथी से अवेर कराएं कोई भी दवा बिना किसी रेजिटर्ड मेंटिकर प्रटिशनर के ना ल यूँ आपके मन में कोई सवाल हो तो यह हमारा यूट्यूब का नोटिफिकेशन पैनल में आप अपने को लिख कि हमसे पूछ सकती हैं आपको संतोष जनक जवाब देने का प्रयास करा जाएगा या फिर हमारे वाट्सैप नमबर 9415786380 पर आप अपनी को वाट्सैप कर स इस वीडियो को शेर करिए ताकि अन्य लोगों तक यह पहुंच जाए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन का बेल बटन दबा दें ताकि हमारे नए से नया वीडियो आपको सबसे पहले मिलता रहे धन्यवाद करा बबन दूले में